नमस्कार दोस्तो जो पैक्ति सिर्के शादक होते हैं उन्हें ना तो मोद का भेह होता है नहीं किसी रोग का और नहीं किसी शोग का जो पैक्ति महा मित्युजजजजजजब कर ले तो वह पैक्ति अपनी आकाल मित्यों से निर्जित कर लेता है यानि कि उसकी आकाल मित्यों नहीं हो सकती है जो पैक्ति महा मित्युजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज वाला उसके साथ साथ आपको महामित तिंजय चप करना भी जरूरी है नमबर एक अगर आपकी कुंडली में किसी भी करेगा मास कोचर या फी अंदरशा या कोई भी परिशानी हो उसे दूर करने के लिए आप महामित तिंजय कर जप करें ऐसा करने से आपके कुंडली में उने वरी सारी परिशानियों का समाधान जल्दी ही हो जाएगा नमबर दो महामित तिंजय चप करने से आपको कई फायदे हैं अगर कोई फैक्टी बड़े ही लंबे समय से बीमार है बीमारे से ग्रशित है उसकी कुंडली में मित्य यूग है तो महामित तिंजय चप करने से उसका ये है दोश दूर हो जाएगा और उसे आकाल मुत नहीं हो सकते नमबर तीन अगर आपके किसी कारे में कोई भी बाधा आरी हो या फिर किसी वेपसाय में आपको घाटा हो रहा हो तो उसे दूर करने के लिए या किसी धन से समधित किसी भी परिशानी को दूर करने के लिए महामित तिंजय चप बहुत ही बड़ा सिद्ध माना जाता है कहते हैं अगर आप महामित्य जचप रोजाना करते हैं तो इससे आपके घर में हो रही चितनी भी परिशानी है वह दूर हो जाती है महामित्य जचप करने वाला पैक्ति हमेशा आपने बुर्वानी से उस मंत्रकाद चाप करने से उसे कई फायदे होते हैं वह एक तो बैमारी से तो दूर हैता ही है और उसे जितने भी परेशानियां हो वह भी दूर हो जाती है आकाल मित्यू से भी उसे भ्य नहीं रहता इसलिए कहा जाता है कि महामेचुजे चप करने से उस अलोगय में बदल जायेंगे महामितिजय मंत्र का अर्थ होता है तीन नीट्रों बाला जैसा कि सीवशंकर और जो फूलों से सुगंदित है जो आपके जीवन को समरिदी से भर दे जैसे कोई माले है अपने फूलों की रक्षा करता है, सुरक्षा देता है, पानी देता है वैसे ही सीवसंकर इस मंत्र में आपकी चान की और आपके जीवन की बहुत जाला रख्षा करते हैं यदि आप महामितलजय मंत्र का चप दो से चार बचे के बीच में करते हैं तो इससे आपको एक अलग ही फल मिलेगा यदि आप किसी कारणवश नहीं कर पाते हैं पांच बार उस रुद्रक्षे आप महामितलजय मंत्र का चप करते हैं तो इससे आपके जीवन यानि कि आकाल मित्यों नहीं हो सकती है तो ये थे वे कारण जिससे पता चलता है कि महामितलजय मंत्र के चप का क्या फाइदा है मेरी वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना बुलें